Hello guys, welcome to my YouTube channel Kajal Education World. पिछले वीडियो में हमने मैकबेथ का कैरेक्टर देखा था। इस वीडियो में love for love का कैरेक्टर देखेंगे। love for love जो है william congreve के द्वारा लिखा गया है। इसे पब्लिश किया गया था, इसे पब्लिश किया गया था थर्टी अप्रैल सिक्सटीन नाइन्टी फाइव में और ये सेवनटीन सेंचुरी से बिलोंग करता है sixty hundred seventy two seventy hundred ninety two से। इस बीच में ये बिलोंग करता है और इसे रेस्टोरेशन एज कहा जाता है। तो इसमें कि टोटल कैरेक्टर है ये love for love, love for love जो कॉमेडी है ये कॉमेडी ऑफ मैनर्स है और इसमें ना टू फ्रेंड है, there are two friend. First friend है सर सैमसन लेगेंड और दूसरा है Mrs mister Forsyte. Two friend है, पहला sir Sampson, mister Forsyte. Sir Sampson का दो सन होता है, पहला का नाम है वैलेंटाइन और दूसरा का नाम है बेंजामिन। मिस्टर फॉरेनसाइट का एक भतीजी होती है जिसका नाम होता है एंजेलिका और एक बेटी होती है उसकी डॉटर जिसका नाम है प्रियू। एंजे वैलेंटाइन यानी कि सर सैमसन का जो बेटा होता है वैलेंटाइन, उसका शादी जो है एंजेलिका से होता है, मिस्टर फॉरेनसाइट की भतीजी से होता है। उसके बाद सर सैमसन का जो दूसरा बेटा है बेंजामिन, इसका शादी मिस प्रियू से होता है जो कि फॉरेनसाइट की बेटी होती है। तो अब देखते हैं किसका क्या रोल है ड्रामा में। वैलेंटाइन जो है हीरो ऑफ द ड्रामा, ये ड्रामा का हीरो होता है। एल एंजेलिका जो है बिलव्ड ऑफ वैलेंटाइन और ये हीरोइन होती है। एंजेलिका जो होती है वो वैलेंटाइन से लव करती है और ये नॉवल सॉरी ड्रामा की हीरोइन होती है। उसके बाद जेन जेरेमी सर्वेंट ऑफ वैलेंटाइन, ये वैलेंटाइन का सर्वेंट होता है। स्कैंडल ए फ्री स्पीकर। उसके बाद Traitor a half right man. Benjamin brother of Valentine, Benjamin जो है ये ब्रदर होता है वैलेंटाइन का।
Jio for night work के बाद।
Buckram lawyer of sir Sampson Legend, ये जो है सर सैमसन का लॉयर होता है। Mister Forsyte a friend of sir Sampson, mister Forsyte जो है ये फ्रेंड होता है सर सैमसन का। Mrs Forsyte second wife of second wife of Mrs Forsyte, Mrs Forsyte second wife होती है मिस्टर फॉरेनसाइट की। Mrs Thrale sister of Mrs Forsyte, Mrs Thrale जो है सिस्टर होती है मिसेस फॉरेनसाइट की। Miss Prue daughter of Mrs Forsyte his first wife, यानी मिस प्रियू जो होती है वो जो है फर्स्ट डॉ-, वो डॉटर होती है फॉरेनसाइट की फर्स्ट वाइफ से। उसके बाद जेनेमी जो होती है वो सर्वेंट ऑफ एंजेलिका, सर्वेंट होती है एंजेलिका की। तो टोटल इतना ही कैरेक्टर है love for love में, आप लोग को समझ में आ गया होगा। Thank you.